हेलो व्रिवान वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल आज फिर एक और नई रेसिपी के साथ स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो आज हम बनाने जा रहे हैं दम आलू और दम आलू बनाने के लिए हमें पहले आलू को बॉयल कर लेना है फिर जितना साइज आपको पसंद करने के लिए मैंने फोक से बताया था फिर इनको हमें फ्राय करना है हमें इने गॉल्डन कलर का होने तक फ्राय करना है अलू को हमें गॉल्डन ब्राउन होने तक फ्राय करना है और फिर निकाल लेना है बागी बचे हुए आलो को भी हमें सेम इसी टाइप से फ्राय करना है निकाल लेना है कर दो गुद कर दो हुआ है दोIt nurse के प्यास कोमने कट कर लिया है और Canada क्यों contenश She आइंट अधर का डिवर जिसे हमने कट कर लिया है इनने हमने रफली कट किया है और अब इनने मीक्सीन में जाल के इनने पीछ लेंगे इनने हमें दरदरा पीसना बिल्कुल एकदम बारिक नहीं पीसना है वरना प्याज अच्छे से फ्राई नहीं होते और कड़वा पनाने लगता है अब हमने तेल को गरम कर लिया है इसमें हमने डाला है एक तेज पत्ता अब इसमें डालेंगे हम जीरा और ये चार से पांच काली मिर्चे एक हमें लेनी है बड़ी लाइची इनने हमें फ्राई कर लेना है मतलब भून लेना है जब इनमें से हलके हलकी समेल आने लगे इसमें हमें अपना प्यास डालना है पिसा हुआ और फिर उसे भी ब्राउन होने तक भून लेना है आप फ्राय होते हैं हम अपना टमाटर का पेस्ट बना लेते हैं हमें तीन टमाटर को भी अपना मिक्सी नालकर पीच糖 लेना है मीडियम साइस तीन टमाटर है इन्हें रफली छॉप करके हमें पीस से लेना है हमें अपनी टमाटर की प्यूरी रेडी कर ली है और यह टमाटर की प्यूरी हमें इतनी पतली करनी है और अब हमारे जो अनियन फ्राइ हो रहे थे उसमें यह हमने मिर्चों को पहले से ही पीस लिया पेस्ट बना लिया है तो यह हमारा मिर्च का पेस्ट हमने इसमें डाल दिया है और हम इसे अच्छे से फ्राइ कर लेंगे हमारे अनियन अब अच्छे से फ्राय हो चुके हैं अब हम इसमें अपना टोमाटर प्यूरी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से पका लेंगे जब तक टोमाटर की प्यूरी जो हमारा पेस्ट है यह ओईल ना छोड़े तब तक हमें इसे अच्छे से फ्राय करना है हमारा ये मसाल अच्छे से भून चुका है अब हम इसमें डालते हैं हम अपने सुखे मसाले सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक चमच काला नमक जो आपकी मसाले वाली स्पून होती है वो भर के आपको काला नमक डालना है इसमें अब हम इसमें डालेंगे हाप स्पून जो है आपकी लाल मिर्च का पाउडर ये एक चमच हमने डाला इसमें धनिया पाउडर अब हम इसमें डालेंगे एक चुथाई चमच हमारा हिंग पाउडर यह पिसा हुआ हिंग था एक चमच हल्दी पाउडर अब हम सभी मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स करके फ्राइ कर लेंगे इसमें अब हम डालेंगे कसूरी मेथी सरदी के टाइम में आपको पता है हमारे हर समान में सीलन्स ही आ जाती है तो यह हमने थोड़ा सा तवे पे डालके इसको हलका सा फ्राइ किया ताकि क्रिस्पी हो जाए और फिर हातों से ही मैश करके इसमें डाल लीजिए अब सारे मसाले को अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए आप और यह हमने इसमें नॉमल जो नमक आप खाते हैं साधा वो डाला है अधा चमच आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा आपको कितना डालना है और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालके हमने फिर से मिक्स कर लिय और अब इसमें हम अपने फ्राय के हुए आलू डालते हैं और दो मिनट तक ढखके इसको पकाते हैं ताकि जो यह मसाले हैं अच्छे से आलू को कवर कर ले दो मिनट हो चुके हैं और ये मसालों ने अच्छे से आलो को कोट कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे डेड़ ग्लास पानी और अब इसे हमें 10 मिनट तक पकाना है ताकि जो भी मसाले का फ्लेवर होगा वो अच्छे से सारी चीज़े इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी ग्रेवी भी तब तक थिक हो जाएगी आपको जितनी थिक करनी है ग्रेवी उस इसाब से आप पका लीजिए देखिए यह हमारे दमालू बनके रेडी हो चुके ही है अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बाबाई